Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 6th of June 2021. तो गाइस आज है तारीख 6 जून 2021 और है संडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। Now join करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है एंडोरा को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है, अच्छे से मैप में देखना, फिर आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। देखो सबसे पहले आर्टिकल में बात करी गई है गवर्नमेंट और ट्विटर के बीच के डिस्प्यूट के बारे में। आपको मालूम होगा सरकार और ट्विटर के बीच में काफ़ी लंबे समय से विवाद चल रहा है। हाँ, हुआ क्या है, देखो इंडिया IT rules लेकर आया था फरवरी में और इन IT rules को अभी तक इन सोशल मीडिया कंपनीज़ ने एक्सेप्ट नहीं किया है। तो उसी को लेकर सरकार ने बोला है कि हम लोग एक लास्ट नोटिस भेज रहे हैं और ये जो IT rules है इनको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा ट्विटर को। एक्सेप्ट नहीं करेगा तो क्या होगा मैं आगे आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं ये IT rules क्या हैं। आपको मालूम होगा फरवरी में IT rules लेकर आए गए थे, किस पर्पज़ से लाए गए थे, एक तरफ सोशल मीडिया कंपनीज़ के लिए, साथ ही साथ जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं उनके लिए। देखो सोशल मीडिया कंपनीज आपको मालूम ही चला गया होगा कौन कौन सी हैं, फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, ये सब हो गए। OTT platforms Amazon Prime, Netflix, Alt Balaji, ये सारी जो हैं वो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स में आ गए। तो इनके अंदर कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए IT rules लाए गए थे, जैसे कि सोशल मीडिया के ऊपर कोई भी फेक कंटेंट ना आए, अगर आता है तो उसको सबसे पहले डिलीट किया जाए और उसके रिगार्डिंग बहुत सारे स्टेप्स जो हैं ये सोशल मीडिया कंपनीज उठाएंगी, तो उसके लिए IT rules लेकर आए गए थे। सेकंड चीज़, जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे इस पे पोर्नोग्राफिक कंटेंट देखने को मिलता है उसके ऊपर रोक लगाने के लिए यहाँ पर ये IT rules लेकर आ गए थे। नाउ अब सोशल मीडिया कंपनी से क्या बोला गया कि देखो अगर कोई फेक कंटेंट आता है तो क्या करना है, पहले तो उस चीज़ को डिलीट करो। दूसरी चीज़ क्या होगा, जो फेक कंटेंट ये किसने स्टार्ट किया है, इसका पहला ओरिजिनेटर कौन है, यानी कि किस तरीके से फैला है। आपको मालूम होगा व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेजेस फॉरवर्ड हो जाते हैं, तो एक तरीके से यहाँ पर IT rules का कहना यह है कि ये मैसेज कहाँ से आया है, सबसे पहले किसने किया है उसको पकड़ा जाए, जिसकी वजह से ये सारा डिस्प्यूट्स क्रिएट हुआ है।
उसके साथ यहाँ पर क्या बोला गया है, इस IT rules के अंदर ये भी बोला गया है जो सोशल मीडिया कंपनीज़ हैं उनको एक ग्रीवेंस ऑफिसर रखना पड़ेगा। यानी कि अगर हम लोग जैसे आप हो, मैं हूँ, मैं हूँ, कोई भी किसी को भी यहाँ पर कोई चीज़ मिलती है तो हम लोग कंप्लेंट करेंगे तो वहाँ पे ग्रीवेंस ऑफिसर होना चाहिए जो कि पंद्रह दिन के अंदर जो है यहाँ पर कंप्लेंट्स को रिजॉल्व करे। उसके बाद और क्या चीज़ें हैं, जो भी कंप्लेंट्स हैं उनके अगेंस्ट एक्शन लेना है। एंड then ऐसे ही ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए बोला गया कि आपको पहली बात तो पोर्नोग्राफिक कंटेंट को रेगुलेट करने के लिए यहाँ पे लाया गया। और क्या क्या बोला गया, जैसे कि अलग अलग एज की कैटेगरीज को डिवाइड कर दिया गया कि अगर कोई भी कंटेंट है तो उसको आप एज वाइज डिवाइड कर दो, ऐसा यहाँ पे ओटीटी प्लेटफॉर्म से बोला गया। जैसे कि आप कह सकते हो कोई सेवन प्लस ईयर्स का है, थर्टीन प्लस का है, सिक्सटीन प्लस का एडल्ट है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे कंटेंट को दिखाया जाए, ऐसा यहाँ पर ये IT rules बोलते थे। Now question ये है, ये IT rules हम बोल तो रहे हैं, इसका पूरा नाम क्या है ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन बताओ। काफ़ी बार मैं आपको बता चुका हूँ, बड़ा लंबा चौड़ा नाम है इसका, है ना। चलो यहाँ पे फिलहाल ये मुद्दा है, लेकिन अब यहाँ पे क्या हुआ है कि देखो बोला यह गया है कि सरकार ने बोला कि अगर आप लोग ये IT rules को एक्सेप्ट नहीं करोगे, ट्विटर को ये बोला, तो क्या होगा, जो IT information आपका जो एक्ट है हमारे पास उसका सेक्शन ट्वेंटी सेवेंटी नाइन है, उसके अंदर बहुत सारे रिलैक्सेशन दिए जाते हैं कंपनीज़ को, वो रिलैक्सेशन यहाँ पर नहीं मिलेंगे ट्विटर को, ऐसा यहाँ पर गवर्नमेंट ने बोला है। ओके, उसी के साथ मैंने आपको ये सारी चीज़ें भी बता दी कि क्या-क्या बोला गया कि देखो ट्विटर से बोला गया कि आपको ग्रीवेंस ऑफिसर्स, कंप्लायंस ऑफिसर्स रखने होंगे, ये मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी हैं, IT rules के अंदर ही ये सारी चीज़ें मैंशनड हैं। ओके, ना उसके बाद आता है एक छोटा सा आर्टिकल, और यहाँ पे क्या हुआ है, ट्विटर ने ब्लू टिक्स को हटा दिया एक तरीके से, किसके, vice president M Venkaiah Naidu ji के। तो आपको मालूम होगा कल ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई थी। अब हुआ क्या था, देखो एम वेंकैया नायडू जी का ये पर्सनल अकाउंट है, ध्यान से सुनना, एक अकाउंट है वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का होता है, लेकिन ये इनका पर्सनल अकाउंट है जिसके ऊपर ब्लू बैज दिया हुआ था। ब्लू बैज का मतलब आप समझते ही होंगे सभी लोग, इंस्टाग्राम पर भी मिलता है, ट्विटर पर भी मिलता है। इससे पता चल क्या पता चलता है, एक पॉपुलर पर्सन है, ऑथेंटिक पर्सन है, ठीक है, काफ़ी फेमस पर्सनैलिटी है, तो उसी की वजह से यहाँ पर ये दिया जाता है। नाउ इनके अकाउंट के आगे से ये ब्लू टिक को हटा दिया गया है, तो उसी के बारे में ये न्यूज़ आई है। ट्विटर ने इसका कोई जवाब नहीं दिया है फिलहाल तो। और इसी के इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ है, उसको हम आगे वर्ल्ड, वर्ल्ड पेज पर डिस्कस करेंगे, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। Now Twitter ने एक छोटा सा ये जवाब दिया है कि अभी आ, कि यहाँ पे ये बोलता है ट्विटर कि अगर छः महीने के अंदर कोई अपने अकाउंट में एक्टिव नहीं है तो उसके अकाउंट से यहाँ पर ये सारी रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएंगी। तो यहाँ पर ऐसा हुआ है कि ये जो वाइस प्रेसिडेंट है इन्होंने छः अकाउंट छः महीने तक यहाँ पे कोई चीज़ ट्वीट नहीं करी है, तो उसी के बेसिस पे यहाँ पर ट्विटर ने ये सब किया है, अपना ये स्टेटमेंट दिया गया ट्विटर के द्वारा, ठीक है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये इनका पर्सनल अकाउंट है, एक वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का अकाउंट होता है, वो वाला नहीं है ये। ओके, ना उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, बात करी गई है जी सेवन नेशंस ने एग्री कर लिया है यूनिफॉर्म मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स के लिए। अभी हमने पिछले कुछ दिनों में इस टैक्स के बारे में डिस्कशन किया था। बेसिकली ये टैक्स रेट यहाँ पे बात करता है यूएस। जो बाइडेन का कहना यह है कि ये जो टैक्स रेट है इसको एक मिनिमम लाकर हमें रख देना चाहिए, कि मतलब एक इक्वल टैक्स रेट ये सभी कंपनी सॉरी सभी कंट्रीज़ के अंदर होना चाहिए। कॉर्पोरेट टैक्स होता क्या है, देखो मान लो यहाँ पे मैं आपको एक स्ट्रक्चर बना के समझाता हूँ, इंडिया है, नीदरलैंड हो गया, यूएसए हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे कंपनीज चल रही हैं, कंपनीज कॉर्पोरेट टैक्स कौन सी होती है जो कंपनीज पे करती है, कंपनी से लिया जाता है। नाउ अब क्या है, सब जगह कंपनीज चल रही हैं। यूएसए के अंदर जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो आपको देखने को मिलेगा मान लो अट्ठारह परसेंट, ठीक है। इंडिया के अंदर कॉर्पोरेट टैक्स मान लो आपको देखने को मिलेगा फिफ्टीन परसेंट, नीदरलैंड के अंदर कॉर्पोरेट टैक्स देखने को मिलेगा आपको टेन परसेंट। बताओ सबसे ज़्यादा कम कहाँ पर है? नीदरलैंड के अंदर है। कंपनीज कहाँ जाएंगी? यूएसए से निकल के ना ही इंडिया आएंगी, कहाँ पे जाएंगी? नीदरलैंड जाएंगी, ठीक है। इस तरीके से क्या करती है कंट्रीज़ जो है ना, टैक्स रेट कम कर करके क्या करती है, कंपनीज़ को अट्रैक्ट करती हैं। और वो क्या होता है, सारी कंपनीज ऑब्वियसली बात है वहीं भागेंगी जहाँ पर टैक्स रेट कम है। तो इसी के बेसिस पर देखा यह जा रहा है कि यूएसए ने, आप कह सकते हो काफ़ी लॉस हो रहा है यूएसए को भी, और इस तरीके से यहाँ पे यूएसए ने ये चीज़ें लाइक लेकर आई है कि देखो एक मिनिमम टैक्स रेट तो होना चाहिए, ठीक है, चाहे वो फिफ्टीन परसेंट हो, फिफ्टीन परसेंट से नीचे कोई भी कंट्री अपना टैक्स रेट नहीं करेगी, ठीक है। अब नहीं करेगी तो ऑब्वियसली बात है कोई जो कॉर्पोरेट कंपनीज हैं वो कहीं पर भी रहें उनको एक ही जगह मतलब एक ही बेनिफिट मिलने वाला है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। नाउ अब आप कहोगे ये यूएस ने करा क्यों है? देखो यूएस ने अभी आपको मालूम होगा हाल ही में जो बाइडन ने एक बड़ा पैकेज अनाउंस किया था ट्रिलियंस डॉलर्स का कि वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट के लिए लगाने वाले हैं। तो ऑब्वियस सी बात है वो सारा पैसा कहाँ से कवर करेंगे, गवर्नमेंट का पैसा कहाँ से आता है, वो टैक्स वगैरह से आता है। तो वहीं से वो काटने की कोशिश करेगी करी गई है और उसी के साथ यहाँ पर ये सारी चीज़ें इंपोज करी गई और अभी जी सेवन नेशंस ने इस चीज़ को लेकर एग्री कर लिया है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि एक चीज़ और है कि इन सब चीज़ों से इंडिया को भी लॉस होता है। देख पाओगे आप यहाँ पे according to the UK based tax justice network, इन्होंने बोला है इंडिया भी सफ़र करता है लगभग हर साल 10.3 बिलियन डॉलर्स का इस ग्लोबल टैक्स अब्यूज़ से। मतलब कि यहाँ पे क्या होता है, जो कंपनीज हैं वो इधर से उधर चली जाती हैं, जहाँ पे टैक्स रेट कम होता है वहाँ पे चली जाती हैं। और मैं बता दूँ हांगकांग, नीदरलैंड, इन सब कंट्रीज़ के अंदर तो बहुत ही कम होता है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको कंपनीज देखने को मिलेंगी। तो अब यहाँ पर इन चीज़ों के ऊपर ये बदलाव किया जा रहा है। नाउ यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आती है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, वो आ जाता है जी सेवन, क्योंकि जी सेवन कंट्रीज़ ने तो ये सारी चीज़ें मानी हैं। तो जी सेवन है क्या, इसके बारे में पढ़ लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल हो जाता है। तो जी सेवन एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बनाया गया था नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। इसके अंदर सात कंट्रीज़ हैं, वो कौन कौन सी हैं? वो है France, Germany, Italy, United Kingdom, Japan, United States और कनाडा। ठीक है, ये हमारी चार कंट्रीज़ हो गई, सॉरी सॉरी सात कंट्रीज़ हो गई। देन उसके बाद आपको मालूम होगा ये जी सेवन पहले जी एट के नाम से जाना जाता था। अब यहाँ पे जी एट आप कहोगे हाँ, इसके अंदर पहले आठ कंट्रीज हुआ करती थी, पहले रशिया भी था, लेकिन रशिया को निकाल दिया गया दो हज़ार चौदह में। क्यों? क्योंकि रशिया ने क्या करा था, क्रीमिया वाला, यूक्रेन का जो पार्ट था क्रीमिया, उस वाले रीजन को हथिया लिया था। तो उसके बेसिस पर यहाँ पर रशिया को बाहर निकाल दिया गया था। इसके बारे में छोटा सा याद रखना, इन्फॉर्मेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, नाउ ये जो ब्लॉक है इनका एनुअली डिस्कशन वगैरह होता रहता है, ठीक है, ग्लोबल इकोनॉमिक गवर्नेंस को लेकर, इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर, ये सारी चीज़ों के ऊपर बातें चलती रहती हैं। जी सेवन का कोई फॉर्मल कॉन्स्टिट्यूशन या फिर कोई फिक्स्ड क्वार्टर नहीं है, फिक्स्ड हेडक्वार्टर नहीं है, तो उसके बारे में भी आपको ध्यान रखना है।
नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो बात करी गई है जीएसटी का रेवेन्यू काफ़ी गिर चुका है, लगभग 1.2 लाख करोड़ का हुआ है मई के महीने में, जो अभी पिछला महीना निकला है, क्योंकि एक महीने पहले का डेटा आता है, तो मई के महीने में यहाँ पर ये काफ़ी हद तक गिर चुका है। इसे अगर हम कंपेयर करें अप्रैल से, तो अप्रैल में 1.41 लाख करोड़ के आसपास का हमारा जीएसटी का कलेक्शन था, क्योंकि अब यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी बुरी थी कोविड को लेकर, सेकेंड वेव को लेकर, और बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिली हैं। तो उसके बेसिस पर लॉकडाउन्स वगैरह काफ़ी सारी जगह पर लगे हुए हैं, काफ़ी सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं, कुछ चीज़ें चली नहीं रही हैं, इकॉनमी ग्रो नहीं हो रही है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर हम लोगों को जीएसटी रेवेन्यू भी गिरता हुआ नजर आया है। छोटा सा आर्टिकल है, यहाँ पर बात करी गई है लॉकडाउन की वजह से यहाँ पर काफ़ी सारे पर्सन है, खासकर जो रूरल वाली इकॉनमी है उसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, गांव के लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, ठीक है। तो उसी के बारे में यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल है, मतलब इसको मैंने ऐसे ही लगा दिया था, जनरल सा आर्टिकल है ये। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नाउ यहाँ पे आता है एक आर्टिकल, वाह देखो ये वाला आर्टिकल पढ़ो। पाकिस्तान से, पाकिस्तान का क्या कहना है? पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, जो कि हमेशा से ये बोलते हुए आए हैं, वही वापस से वही बात होगी। Kashmir road map must for talks, यानी कि कश्मीर इशू को लेकर बातचीत करी जाए तो फिर पाकिस्तान यहाँ से बातचीत करेगा, यानी पाकिस्तान से रिलेशन हमारे सही होंगे। क्या ऐसा हो सकता है? देखो यहाँ पर क्या बोला गया है, पाकिस्तान रेडी है बातचीत करने के लिए इंडिया से, लेकिन क्या होगा जब ये कश्मीर वाले मुद्दे पर, यानी जो स्पेशल स्टेटस आपको मालूम होगा, हमने कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर था उसको बाइफर्केट कर कर यूनियन टेरिटरीज बनाया, then उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कितनी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई थी। तो उसी को देखते हुए यहाँ पे पाकिस्तान का कहना है कि उन चीज़ों को वापस से रीस्टोर कर दिया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर इनका कहना यही है कि यहाँ पे रिस्टोर कर दिया जाए जो भी चीज़ें 2019 में हुई थी, तो उसके बाद यहाँ पे पाकिस्तान रेडी होगा बातचीत करने से इंडिया के साथ। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है यहाँ पर जो व्लादिमीर पुतिन हैं, इनका कहना यह है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, साथ ही साथ चाइना के प्रेसिडेंट जी जिनपिंग, तो दोनों ही एक कैपेबल लीडर्स हैं। दोनों ने अपने बायलैटरल इश्यूज़ को ईजिली सॉल्व किया भी है और सॉल्व कर भी सकते हैं आने वाले टाइम पे। ऐसा यहाँ पर यूएस सॉरी रशिया के आप कह सकते हो प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन का कहना है। इन्होंने और दो तीन वर्ड्स ऐड करे हैं, जैसे कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे नरेंद्र मोदी जी, साथ ही साथ चाइनीज़ प्रेसिडेंट, तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हैं और काफ़ी हद तक अपने इशूज़ को सॉल्व करते हुए आए हैं और आने वाले टाइम पे भी हो सकता है अपने इशूज़ को इसी तरीके से सॉल्व करते रहें। और उसके बाद यहाँ पे ये भी बोला गया इंडिया और रशिया और चाइना तीनों के रिलेशंस को लेकर बातचीत करी गई। उसके बाद जो व्लादिमीर पुतिन ने उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से अपनी नाराज़गी जताई, किसको लेकर, क्वाड को लेकर, कि देखो क्वाड एक तरीके से अलग ग्रुपिंग बना रखी है जिसके अंदर चार कंट्रीज़ आपको मालूम होगा, इंडिया, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे इसके अगेंस्ट में आप देख पाओगे चाइना भी है।
उसके अगेंस्ट में यहाँ पे रूस भी आपको देखने को मिलेगा कहीं ना कहीं। लेकिन उसी के अलावा यहाँ पे इंडिया और रशिया के रिलेशंस के बारे में बातचीत करी गई। देखो यहाँ पर जो भी यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन है, इनका कहना यह है कि इंडिया और रशिया के जो रिलेशंस है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और साथ ही साथ काफ़ी हद तक इन लोगों के रिलेशंस अच्छे भी हैं, क्योंकि हम लोग डिफेंस कोऑपरेशन में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुके हैं। इंडिया बहुत सारे आप कह सकते हो कि डिफेंस इक्विपमेंट्स खरीदता है रशिया से और डिफेंस कोऑपरेशन में तो अच्छे ही हैं ही, लेकिन साथ ही साथ एक ट्रस्ट फैक्टर है, यानी कि एक विश्वास भी है दोनों कंट्रीज़ के बीच में किस चीज़ को लेकर, कोऑपरेशन को लेकर, एनर्जी को लेकर, हाईटेक को लेकर और डिफेंस के मामले में तो है ही। तो ऐसा यहाँ पर रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन का ये सारा स्टेटमेंट है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है बट यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसकी वजह से मैंने इसको हाईलाइट किया है। तो पाकिस्तान ने प्रोग्रेस किया है अपने टेरर फाइनेंस रेटिंग्स के अंदर, तो उसके बारे में बातचीत करी गई है। Pakistan improved its ratings with Asia Pacific group, तो यहाँ पर इसके बारे में बातचीत करेंगे मनी लॉन्ड्रिंग के लेकर इन सब चीज़ों में जो रेटिंग्स है ना इनकी सही हुई हैं। अब यहाँ पे थोड़ा डेवलपमेंट होता हुआ नजर आया है, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ये है, ये सारी चीज़ें जो भी हुई हैं पाकिस्तान टेरर फाइनेंसिंग को लेकर, पाकिस्तान मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर, इन सबको घसीटा जाता है एफ ए टी एफ के अंदर, ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के अंदर। तो इसके बारे में डिस्कशन हम लोग करेंगे। यहाँ पर एफ ए टी एफ पढ़ने के लिए वजह से ये आर्टिकल को हाईलाइट किया गया था, वरना यहाँ पर हाईलाइट नहीं किया जाता, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी टाइम हो गया इसको पढ़े हुए। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ये कौन सी बॉडी है? देखो ये जो बॉडी है ना, ये टेररिज्म फाइनेंसिंग और साथ ही साथ मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर काम करती है। मनी लॉन्ड्रिंग बेसिकली क्या होता है कि जो ब्लैक मनी है उसको वाइट मनी में जनरेट कर दिया जाता है और साथ ही साथ टेररिज्म फाइनेंसिंग भी होती है। एक तरीके से आतंकवाद बढ़ता कैसे है, जब तक उसको पैसा नहीं मिलेगा तब तक वो बढ़ेगा नहीं, तो वो कहीं से कहीं से फाइनेंसिंग हो रही है। तो इन चीज़ों को टैकल करने के लिए या किस किस कंट्रीज़ के अंदर ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, उनके खिलाफ यहाँ पे ये एफ ए टी एफ ये स्टेप उठाता है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको फाउंड करा गया था 1989 में और इनिशिएटिव है जी सेवन का। उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हो वही किस चीज़ को कॉम्बैट करता है, लड़ता है मनी लॉन्ड्रिंग से, लेकिन 2001 में इसके फंक्शंस को और बढ़ा दिया गया, इसके अंदर टेररिज्म फाइनेंसिंग को और ऐड कर दिया गया है। मतलब कि ये अब टेररिस्ट फाइनेंसिंग, मनी लॉन्ड्रिंग, इन सारे चीज़ों के रिगार्डिंग यहाँ पे स्टेप लेता है। उसी के साथ ये अपनी मेंटेन करके चलता है लिस्ट, जैसे कि एक ब्लैक लिस्ट मेंटेन करके चलता है, ग्रे लिस्ट मेंटेन करके चलता है। ग्रे लिस्ट को हम लोग आप कह सकते हो कि वार्निंग लिस्ट भी बोलते हैं। ब्लैक लिस्ट एक तरीके से कॉल फॉर एक्शन है, यानी कि किसी भी कंट्रीज़ के अंदर अगर ऐसी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है, मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है या टेररिज्म फाइनेंसिंग हो रही है, तो उनको इन दोनों लिस्ट के अंदर डाल दिया जाता है, ठीक है। अभी यहाँ पर ऐसा ही पाकिस्तान के साथ देखने को मिल रहा है। I hope आपको ये क्लियर हुआ है। एफ ए टी एफ के बारे में पढ़ लेना, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ पेज नंबर एट के ऊपर आता है, यहाँ पे बात करी गई है अगेन वैक्सीनेशन के बारे में बात करी गई है, छोड़ सकते हो आप क्योंकि बहुत सारे आर्टिकल्स हम ऑलरेडी ऐसे कवर कर चुके हैं।
नाउ आते हैं पेज नंबर नाइन के ऊपर, that is world section. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। तो हाँ, इस आर्टिकल के बारे में मैंने बातचीत करी थी अभी पेज नंबर वन पर कि ट्विटर से रिगार्डिंग एक और आर्टिकल कल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ के अंदर था। वो यह है कि नाइजीरिया ने सस्पेंड कर दिया है ट्विटर को, मतलब ट्विटर को ही सस्पेंड कर दिया है भाई। ट्विटर को एक कंट्री आ चुकी है पूरी तरह से टक्कर देने के लिए, वो है नाइजीरिया। नाइजीरिया ने बोला है कि देखो हम लोग पूरी तरह से इंडेफिनिट टाइम के लिए ट्विटर को सस्पेंड कर रहे हैं। अब ऐसा क्या हो गया, क्योंकि हुआ क्या है, जो नाइजीरिया के अंदर वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम है मोहम्मदू बुहारी। तो इन्होंने यहाँ पर कुछ ट्वीट कर दिया था। यहाँ पे आपको मालूम होगा नाइजीरिया के अंदर सिविल वॉर को लेकर, तो उसी को लेकर इन्होंने ट्वीट करा कि जो जो यहाँ पर ब्लेम वाले पर्सन है उनके अगेंस्ट यहाँ पे स्टेप उठाया जाएगा। तो इनका ट्वीट ये वाला डिलीट कर दिया गया। अब ये ट्वीट डिलीट कर दिया गया, ये तो प्रेसिडेंट बौखला गए। इन्होंने बोला यार मैंने तो ऐसा कुछ ट्वीट ही नहीं किया था। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने ट्विटर को ही डिलीट कर दिया। ठीक है, ट्विटर ने इनका ट्वीट डिलीट किया, इन्होंने ट्विटर को डिलीट कर दिया अपनी कंट्री से। तो ये स्टेप उठाया गया है। और ट्विटर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है नाइजीरिया के अंदर। ऐसे यहाँ पे क्यों, क्योंकि ट्विटर पे हमने देखा था हाल ही में बहुत सारे ट्रेंड्स हुए थे नाइजीरिया को लेकर, जैसे कि ब्रिंग बैक our girls करके, साथ ही साथ एंड सार्स करके, इस तरीके की जो है प्रॉब्लम्स ये देखने को मिल रही हैं नाइजीरिया के अंदर। आप जाकर आप लोग देख सकते हो, ये नाइजीरिया एक अफ्रीकन नेशन है, उसमें आप लोग मैप में जाकर देखना अच्छे से कहाँ पर है, कौन कौन सी इसकी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, मैप में ज़रूर देख लिया करो, मैप में बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी चीज़ मैं हमेशा बोलता हूँ, इंडिया के कंपैरिजन में देखा करो तो आप लंबे समय तक याद रख पाते हो डेफिनेटली, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा होता है कि मैं अगर ऐसे ही छोड़ देता हूँ ना देख के तो फिर मैं भूल जाता हूँ, लेकिन इंडिया के कंपैरिजन में देखता हूँ तो एक दो बार मतलब दिमाग में आता है कि हाँ यार इंडिया की साइड से यहाँ पे था, इस साइड, तो कहीं ना कहीं करेक्ट हो जाता है। तो इंडिया के कंपैरिजन में देखा करो, डेफिनेटली याद रहेगा। उसी के साथ फेसबुक ने भी सस्पेंड कर दिया है ट्रंप का अकाउंट, डोनाल्ड ट्रंप का, लगभग दो साल तक, और 2023 तक इनका अकाउंट बैन रहने वाला है, सस्पेंड रहने वाला है। किस चीज़ को लेकर आपको मालूम होगा, 6 जनवरी को कैपिटल हिल राइट हुआ था, जिसकी वजह से यहाँ पर ये सारी चीज़ें बो, बोला यह जा रहा था इनका हाथ है उसके अंदर, तो उसी की वजह से यहाँ पर ये सस्पेंड कर दिए गए हैं। साथ ही साथ ट्विटर से भी परमानेंटली बैन कर दिए गए हैं, यूट्यूब से भी सस्पेंड कर दिए गए हैं, हर तरीके से टाटा बाय बाय हो गई इनकी। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे यहाँ पर, और क्या है, एक इंटरव्यू है, इसको जाकर आप पढ़ सकते हो, न्यूज़पेपर आप डाउनलोड करोगे ही तो इसको भी आप पढ़ सकते हो, ठीक है, पढ़ लेना, देखना इनका क्या ओपिनियन यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद चाइना ने हिट आउट किया है यूएस और यूरोपियन यूनियन के कॉन्सुलेट्स को हांगकांग के अंदर। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे मुद्दा शुरू होता है एक, आप कह सकते हो कि प्रोटेस्ट से। एक प्रोटेस्ट हुआ था चार जून को, जिसमें यहाँ पे आप कह सकते हो ये जो चार जून 1989 में प्रोटेस्ट हुआ था, जहाँ पर प्रो डेमोक्रेसी को लेकर प्रोटेस्ट हुआ था, नहीं कि डेमोक्रेसी होनी चाहिए, ठीक है, बीजिंग के अंदर इस तरीके का प्रोटेस्ट हुआ। नाउ अब ये जो प्रोटेस्ट चल रहा था डेमोक्रेसी होनी चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस बात आपको मालूम होगा डेमोक्रेसी वहाँ पर है नहीं, तो लोगों को वहाँ पे मार दिया गया उस प्रोटेस्ट के अंदर। अब उसी को लेकर कल चार जून थी, सॉरी परसों चार जून थी, तो उसी को लेकर यहाँ पर लोगों ने क्या करा, सोचा कि हम लोग लाइट कैंडल्स लेकर चलेंगे, ठीक है, कैंडल मार्च करेंगे। तो इसी के बेसिस पे यहाँ पर मना कर दिया गया था पहले सब लोगों से कि आप लोग कैंडल मार्च नहीं कर सकते हो, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक कैंडल मार्च हुई है। देन उसी की वजह से यहाँ पर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स नज़र आई हैं, तो उसी को लेकर यहाँ पे बातचीत करी गई है। तो आपको ध्यान रखना है, ये 1989 के बारे में बातचीत करी गई है। एक त्यान त्यानमेन एक जगह है जहाँ पर ये प्रोटेस्ट हुआ था 1989 में और वहीं पर लोगों को मारा गया था। ओके, नाउ उसके बाद एक आता है नेक्स्ट आर्टिकल, 114 लोगों की जान चली गई है बुर्किना फासो में। अगेन ये अफ्रीकन नेशन है, इसको भी मैप में देख लेना, वहीं बराबर में आपको थोड़ा सा वेस्टर्न साइड और जाओगे नाइजीरिया से तो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये जो बुर्किना फासो अटैक है इसके अंदर काफ़ी सारे लोगों की जान गई है। इनफैक्ट यहाँ पे अटैक आप देख पाओगे जो वायलेंस है, इस्लामिस्ट वायलेंस, ये 2015 से देखने को मिल रहा है और अभी तक डेटा ये बताता है 100 से ऊपर लोगों की जान चली गई है। मैसेकर है जो कि इस्लामिस्ट के द्वारा किया गया है नियर द बॉर्डर्स, माली और नाइजर के पास जो बॉर्डर है तो उसी के वहाँ पर ही आसपास ही जो है ये सारा का सारा हत्याकांड हुआ है, ठीक है। और ये आप कह सकते हो हत्याकांड लगभग 2015 से ही चल रहा है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स वहाँ पे क्रिएट होती हुई नज़र आ रही हैं और अभी तक का डेटा ये है कि 100 से ऊपर लोगों की जान चली गई है, 100 से ऊपर लोगों को वहाँ पर मार दिया गया है, ठीक है। इसको भी मैप में देख लेना और ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, मैप में देख लोगे काम हो जाएगा। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आप देख पाओगे पेज नंबर 10 है साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से अगर हम बात करें तो ज़्यादा डीप वाले आर्टिकल में मत जाना जहाँ पर ज़्यादा आप कह सकते हो कि थ्योरेटिकल बेस्ड हो, लेकिन यहाँ पे आप देख पाओगे एक आर्टिकल ये दे रखा है, ऐसे इन्वायरमेंट से रिलेटेड आर्टिकल को पढ़ लिया करो। तो यहाँ पे आप देख पाओगे बात करी गई है कार्बन स्टोरेज के बारे में। तो ये देखो कार्बन कैप्चर और स्टोरेज, आज के टाइम पर कार्बन एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, देखो आज का जो Daily Current Affairs का वीडियो है ना वो अपलोड नहीं हो पाया है। क्यों? क्योंकि आज संडे था और मैं सोच रहा हूँ संडे में हम लोग पूरे हफ्ते का रिवीजन करा करेंगे। तो अब जो नेक्स्ट संडे आने वाला है उसमें हम लोग आज जैसे कल मंडे होगा तो मंडे से लेकर सैटरडे तक जितने भी आर्टिकल्स का डिस्कशन हम लोग करने वाले हैं उन सब का डिस्कशन हम लोग मतलब एक तरीके से रिवाइज़ कर लेंगे संडे को। तो इस तरीके से यहाँ पे चलेगा रहेगा प्रोसेस। और हाँ देखो जितने भी यहाँ पे आप न्यूज़पेपर एनालिसिस देख रहे हो, Daily Current Affairs को भी जाकर एक बार नज़र मार लिया करो, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट ऐड कर दी हैं। वहाँ पे डेली बेसिस पर जो है मेंस आंसर राइटिंग के पर्सपेक्टिव से मैं वहाँ पे आर्टिकल्स कवर कर रहा हूँ। काफ़ी लेंदी आर्टिकल हम लोग लेते हैं, 3-4 आर्टिकल काफ़ी बड़े लेते हैं जो कि मेंस पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। जैसे कल वाला वीडियो आएगा उसके अंदर मैं कार्बन स्टोरेज को लेकर, ब्लैक कार्बन को लेकर डिस्कशन करूंगा, किस तरीके से आप आंसर फ्रेम कर सकते हो। तो वहाँ पर आपको पूरा कॉन्टेंट मिल रहा है, पीडीएफ्स भी आपको मिल रही है, सब बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। तो उस वीडियो को भी जाकर देखा करो, बहुत इंपॉर्टेंट वो हो जाती है, क्योंकि आज के टाइम पर उसके अंदर मैंने खुद बहुत सारी चीज़ें ऐड कर रखी हैं, मैं खुद वहाँ पर काफ़ी टाइम लगा देता हूँ उस वीडियो को प्रिपेयर करने में। नाउ यहाँ पे कार्बन स्टोरेज के बारे में बात करेंगे। देखो आज के टाइम पर ज़रूरत है कि हम लोग यहाँ पे कार्बन को, पहली बात तो ये इसके रिगार्डिंग स्टेप उठाया जाए, क्योंकि इनकी वजह से काफ़ी बुरा इम्पैक्ट देखने को मिलता है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर। तो उसी को लेकर बातचीत करी गई है, जो कार्बन है उसके स्टोरेज को लेकर यहाँ पे रिसर्चेस चली गई हैं, रिसर्चेस करी गई हैं universities of Sydney, universities of Toronto से। इन्होंने यहाँ पे डिज़ाइन कर लिया है एक इलेक्ट्रोलाइज़र जो कि कन्वर्ट करेगा कैप्चर्ड कार्बन को इनटू बिल्डिंग ब्लॉक्स के अंदर। यहाँ पर ये कैप्चर करने वाला है। तो ये एक टेक्नोलॉजी है जिससे हम लोग क्या करने वाले हैं, कार्बन को कैप्चर करने वाले हैं। तो ये काफ़ी हद तक आप कह सकते हो कि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी हो सकती है, आप लोग इसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। नाउ जैसे कि इस टाइप का आर्टिकल है तो यहाँ पर आप ज़्यादा आप कह सकते हो कि थ्योरेटिकल बेस में ना जाओ तो यहाँ पे काफ़ी सही रहेगा। एक आर्टिकल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, अगेन एक छोटा सा आर्टिकल है लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर क्या बोला गया है कि देखो स्टडीज़ करी गई हैं, जो बायोमेडिकल वेस्ट है वो लगातार इंक्रीज होता हुआ नजर आया है कोविड नाइन्टीन की वजह से। लगभग दो लाख किलोग्राम बायोमेडिकल वेस्ट जनरेट हुआ है हर दिन पिछले महीने। तो आप समझ सकते हो यहाँ पर कितना ज़्यादा वेस्ट हुआ है, क्यों? कोविड नाइन्टीन की वजह से। Now question बहुत सारे लोगों के दिमाग में यह आ रहा होगा बायोमेडिकल वेस्ट क्या है, ठीक है, जो पहली बार सुन रहे होंगे डेफिनेटली उनको यहाँ पर जानना होगा, लेकिन बहुत सारे लोगों को मालूम होगा ये क्या है बायोमेडिकल वेस्ट। तो मैं आपको बता देता हूँ। देखो बायोमेडिकल वेस्ट को डिफाइन किया जाता है कोई भी ह्यूमन एनिमल एंटोमोलॉजिकल वेस्ट, मतलब कि ट्रीटमेंट हुआ, ट्रीटमेंट के बाद क्या इस्तेमाल किया गया, नीडल्स का, सिरेंजेस का, बहुत सारे मटेरियल्स, अब जैसे कि यहाँ पर मास्क वगैरह भी हो गए, पीपी किट्स हो गई, बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल करी जा रही हैं आज के टाइम पर कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए। तो उन सब का इस्तेमाल करने के बाद क्या किया जा रहा है, फेंक दिया जा रहा है। तो उससे भी बहुत सारी हार्मफुल आप कह सकते हो चीज़ें निकलती हैं, जिससे कि यहाँ पर काफ़ी सारे एनवायरनमेंट को बर्बाद कर सकती है, ठीक है। तो एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी बुरी होता है वो वो, वो सारी चीज़ें भी। तो उसी के बारे में बातचीत करी गई है कि बायोमेडिकल वेस्ट हमारा इंक्रीज़ हुआ है, कंसर्न वाली बात है, इसको पहले कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि ये इंक्रीज़ कैसे हुआ है, कोविड की वजह से हुआ है। तो इन चीज़ों को, जैसे छोटा सा पॉइंट है, इसको आप मेंशन कर सकते हो, कोविड का क्या इंपैक्ट हुआ है, ठीक है, अपने एस्से में जहाँ पर भी हो तो एक छोटी सी ये इन्फॉर्मेशन बायोमेडिकल वेस्ट करके ये आप, आप ऐड कर सकते हो उसके अंदर, चाहे वो एस्से हो चाहे आंसर राइटिंग हो, तो एक छोटा सा एक और इन्फॉर्मेशन आपके पास ऐड हो जाएगी। नेक्स्ट आर्टिकल आप देख पाओगे नोजी एलिफेंट्स के बारे में बातचीत करी गई है। आज का थंबनेल आप लोगों ने देख लिया होगा, इसी के बेसिस पर है। एलिफेंट्स के दो नॉस्ट्रल्स होते हैं, ऐसा यहाँ पे बातचीत करी गई है। क्या एलिफेंट्स सांस ले सकता है और साथ ही साथ अपना कह सकते हो पी भी सकता है पानी वानी, तो ऐसा है। देखो एलिफेंट्स के पास दो नॉस्ट्रल्स हैं उसके ट्रंक्स में। होता क्या है, देखो एक तरफ से यहाँ पर ये सकअप करता है वाटर को, आप कह सकते हो लगभग थ्री लीटर पर सेकेंड वाटर अपने ट्रंक में वो सकअप कर सकता है। उसी के साथ यहाँ पर एक और चीज़ ये भी बताई गई है कि एलिफेंट्स जो है इनके पास दो नॉस्ट्रल्स हैं, ऐसा यहाँ पे बहुत सारी स्टडीज़ प्रूव करती हैं। उसी के साथ यहाँ पर एक फर्स्ट ऑथर है एंड्रयू स्कोल्स, इन्होंने बोला है कि जो ये ट्रंक है ये एक सूटकेस की तरह वर्क करती है और एक्सपेंड होती भी चली जाती है। देन उसके बाद जो टीम है उसने स्टडी करा है कि जो एलिफेंट है ये वेरियस फूड्स को भी यहाँ पर ईट करते रहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो एलिफेंट है वो अपना ट्रंक का इस्तेमाल करके ट्रंक से ब्रीथ कर रहा है और ट्रंक से ही पानी पी भी रहा है, तो दोनों ही चीज़ें यहाँ पर ये कर सकते हैं। ऐसा कैसे पॉसिबल है? तो सिंपल सा आंसर, क्योंकि एलिफेंट्स के पास दो नॉस्ट्रिल्स हैं उनके ट्रंक्स के अंदर। तो यहाँ पर ये बेसिकली बोला गया है कि नाक से ही वहाँ पर पानी पी रहे हैं, नॉस्ट्रिल से ही, और नॉस्ट्रिल से ही यहाँ पर सांस ली जा रही है। ये था इसके पीछे का कॉन्सेप्ट। नाउ आते हैं पेज नंबर इलेवन के ऊपर, that is frequent asked questions. तो यहाँ पे बात करी गई है कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन को लेकर, इस आर्टिकल को पेपर से काट के निकाल देना, ठीक है। नाउ यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। देखो चाइनीज़ एंक्लेव इन श्रीलंका के बारे में बातचीत करी गई है। चाइना का काफ़ी ज़्यादा आप देख पाओगे कंट्रोल देखने को मिल रहा है आज के टाइम पर श्रीलंका के अंदर। क्यों? चाइना अपना एक कोलंबो पोर्ट सिटी डेवलप कर रहा है, कहाँ पर? श्रीलंका के अंदर। अब बेसिकली बोला यह गया है बहुत सारे लोग जो हैं इस पोर्ट के अगेंस्ट में है, लेकिन चाइना की सरकार फेवर में है। क्यों? क्योंकि चाइना ने काफ़ी सारा, सॉरी श्रीलंका की सरकार फेवर में है, लेकिन श्रीलंका के बहुत सारे जो सिटीजन्स हैं या ओपोजिशन पार्टीज़ हैं वो आज के टाइम पर अगेंस्ट में है इस पूरी चीज़ों के। तो आप देख पाओगे चाइना के अगेंस्ट में क्यों है, क्योंकि सबसे पहली बात ये बोला जा रहा है ये जो पोर्ट सिटी है ये ऐसी डेवलप होगी सिंगापुर और दुबई की तरह पोर्ट सिटी लगने वाली है। लेकिन लोगों का कहना यह है भाई लग रही होगी सिंगापुर और इसकी तरह। सबसे पहली बात ये चाइनीज़ कॉलोनी बन जाएगी भाई, चाइनीज़ के अंडर में यहाँ पर ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। चाइना पूरी तरह से अपना यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेगा, तो ऑब्वियस सी बात है इसमें लगभग 85% तक अपना स्टेक रखेगा, तो श्रीलंका का कोई हक नहीं होगा इसके अंदर। ऑब्वियस सी बात है बहुत सारा पैसा ऑलरेडी प्रोवाइड करवा रखा है श्रीलंका को, बिलियंस ऑफ डॉलर्स रुपीज़ यहाँ पे बिलियंस ऑफ डॉलर्स प्रोवाइड करवा रखे हैं श्रीलंका को, और इतना इन्वेस्टमेंट कर रखा है वहाँ पे। श्रीलंका आने वाले टाइम पे हो नहीं सकता कि ऐसा लोन चुका सके, क्योंकि श्रीलंका हो सकता है आने वाले टाइम पे दूसरा पाकिस्तान बन जाए इन चीज़ों को देखते हुए। क्योंकि यहाँ पर हो क्या रहा है, उनको श्रीलंका को लोन चुकाने के लिए भी लोन चाहिए, इतना लोन दे दिया है चाइना ने इनको। चाइना का यही कॉन्सेप्ट कहलाता है डेट ट्रैप का, कि डेट ट्रैप इतना पैसा दे दो, इतना पैसा दे दो कि दूसरा वाला बंदा चुका ना पाए। वही बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ आज के टाइम पर हो रहा है। तो वही सारी सिचुएशन देखने को मिली है। फिर उसके बाद वो अपना कंट्रोल वगैरह दिखाने लगता है। ऑब्वियस सी बात है, इतना लोन ले रखा है तो कंट्री से जो कहेगा वो कंट्री मानेगी भी। नाउ ये जो प्रोजेक्ट है इसको लॉन्च किया गया था सितंबर 2014 में चाइनीज़ प्रेसिडेंट जी जिनपिंग के द्वारा। चाइनीज़ प्रेसिडेंट बहुत टाइम से यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो यहाँ पर बोला यह गया है जो ये टर्मिनल है इसमें 85% स्टेक चाइना का है। हो सकता है आने वाले टाइम पे दिक्कत हो, लेकिन यहाँ पे लोगों का कहना यह है कि देखो ये जो प्रोजेक्ट है पूरी तरह से चाइनीज़ के अंडर में आएगा, चाइनीज़ कॉलोनी बन जाएगी और कुछ यहाँ पर होगा नहीं। कोलंबो पोर्ट सिटी यहाँ पे बहुत सारी और भी आप कह सकते हो प्रॉब्लम्स फेस करेगी, जैसे कि वहाँ के मैरीन लाइफ, लिवलीहुड्स की ये सारी चीज़ें बर्बाद होंगी, तो ऐसा यहाँ पे बोला गया है। इसी वजह से लोग अगेंस्ट में हैं। नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आता है US delays tariff against digital service tax. आपको मालूम होगा यूएस ने बोला था कि हम टैरिफ लगाने वाले हैं कुछ कंट्रीज़ के अगेंस्ट में, ठीक है, यानी जो कंट्रीज़ हैं आप कह सकते हो कुछ भी एक्सपोर्ट करेंगी तो उसके ऊपर टैरिफ लगाया जाएगा, जिससे कि वो यूएस के अंदर और ज़्यादा महंगी होकर बिकेंगी, ठीक है। मान लो हमने कुछ एक्सपोर्ट किया यूएस के अंदर तो उस पर टैरिफ लगा देगा यूएस, तो वो और ज़्यादा महंगी बिकेगी, तो वो बिकेगी नहीं, तो ऑब्वियस सी बात है हमारी कंट्री को लॉस होने वाला है। इस तरह की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं। तो now tariff को लेकर यूएस ने अभी बोला है कि आप लोग आपस में डिस्कशन कर लो, अभी इस टैरिफ को हम लोग आने वाले टाइम के लिए अभी के लिए डिले कर रहे हैं, काफ़ी टाइम दे दिया है, डिले कर दिया गया है। डिस्कशन करने के बाद आप लोग यहाँ पर बता सकते हो 180 दिन का यहाँ पर टाइम दिया गया है। ओके, पहले यहाँ पर बोला यह जा रहा था लगभग अगर 2 बिलियन का इंपोर्ट होगा छः कंट्री से, बेसिकली छः कंट्रीज़ हैं इसके अंदर, तो अगर यहाँ पे 2 बिलियन का इंपोर्ट होता है तो उसके अंदर क्या होगा, लगभग टैक्स लगाया, एक टैरिफ लगाया जाएगा 25% तक का, ऐसा यहाँ पे बोला गया है।
नाउ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो छः कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं, इंडिया भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, सॉरी ऑस्ट्रिया है, इटली है, स्पेन है, तुर्की है और यूनाइटेड किंगडम भी है। अब यहाँ पे ये यूएस ने सारे एक्शन उठाए हैं क्योंकि यूएस के अंदर एक एक्ट है U S T U S T R office section 301 of trade act of 1974, उसके अकॉर्डिंग ये सारे स्टेप्स उठाए गए। इंडिया को कैसे ये अफेक्ट करेगा? डेफिनेटली अफेक्ट करेगा, इंडिया को भी काफ़ी बड़ा लॉस होगा, ऑब्वियसली बात है, टैरिफ लगेगा तो वहाँ पे महंगा बिकेगा और बिकेगा ही नहीं, फिर उसके बाद हमारे एक्सपोर्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है और इससे हम लोगों को भी नुकसान होगा, ऑब्वियस सी बात है, क्यों नहीं, इम्पैक्ट ज़रूर पड़ेगा। और दूसरे एंड पे अगर हम बात करें तो लगभग 118 मिलियन डॉलर्स का यहाँ पे इंडिया एक्सपोर्ट करता है यूएसए को, तो आप समझ सकते हो उस पर अगर टैरिफ लगता है। और एक्सपोर्ट में हम लोग क्या क्या करते हैं यूएस को, तो आप समझ सकते हो यहाँ पर देखने को मिलेगा basmati rice, cigarette paper, cultural pearls, ठीक है, और भी सेमी प्रीशियस स्टोन्स हो गए, certain gold and silver jewelleries items हो गए, ये सब एक्सपोर्ट करते हैं। इनके ऊपर टैरिफ, टैरिफ लगाया जाएगा तो कहीं ना कहीं हम लोग को भी ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाएंगी। नाउ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आपको मालूम होगा पहला ह्यूमन इन्फेक्शन देखने को मिला H one zero N three bird flu का। तो H one zero N three bird flu क्या है, अ वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे आर्टिकल ये हो जाता है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जीएस पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है। खबर में क्यों है? क्योंकि चाइना के अंदर पहला केस देखने को मिला है ह्यूमन इन्फेक्शन का, यानी कि एच वन जीरो एन थ्री ये एक इंसान के अंदर हुआ है। बर्ड फ्लू बेसिकली यहाँ पे बर्ड्स के अंदर होता रहता है, जो कि पोल्ट्री वाले एनिमल्स होते हैं, चिकन वगैरह हो गया, इनके अंदर ही होता है। लेकिन ये इंसान के अंदर देखने को मिला कहाँ पर, जियांगसू प्रोविंस चाइना के अंदर। लेकिन ये फिलहाल वो इंसान ठीक हो गया, घर चला गया हॉस्पिटल से। <laughs> नाउ यहाँ पे कुछ की पॉइंट्स के बारे में बात करी गई है। एच वन जीरो एन थ्री एक इन्फ्लुएंजा ए वायरस है, आपको ध्यान रखना है। ए बी सी वायरस कौन से होते हैं, कौन सी कैटेगरी के आते हैं, आगे डिस्कशन करूंगा। और बोला यह क्या है कि जो वायरस है एक लो पैथोजेनिक है, ऐसा नहीं है कोई ज़्यादा खतरनाक है, ज़्यादा खतरनाक है भी नहीं। एनिमल्स के अंदर ये स्प्रेड होता है उनके रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के साथ, ठीक है, बिल्कुल फ्लू से, बिल्कुल आप इसको कह सकते हो बिल्कुल सेम टू सेम फ्लू की तरह है। और एच सेवन एन नाइन जो वायरस था आप कह सकते हो, ये बहुत सारे वायरस आपको देखने को मिलेंगे। एच वन जीरो एन थ्री ये तो अभी नया हो गया, उसके बाद एच सेवन एन नाइन हो गया, एच फाइव एन वन हो गया। तो फिर ये सब जो वायरसेस हैं ये काफ़ी खतरनाक पहले से साबित होते हुए आए हैं। बर्ड फ्लू के बारे में अगर बात करें तो बर्ड फ्लू को एवियन इन्फ्लुएंजा बोला जाता है, याद रखना। एक आप कह सकते हो काफ़ी भयंकर डिजीज़ हो सकती है, लेकिन ज़्यादातर ऐसा ही माना जाता है कि डिजीज़ यहाँ पर ज़्यादा प्रॉब्लम से क्रिएट नहीं करती हैं। खासकर किसके अंदर होती है, जो फूड प्रोड्यूसिंग बर्ड्स होती हैं, जो कि हमें फूड दें, जैसे कि चिकन हो गई, अंडा देते हैं, तो टर्की हो गया, कोयल, गिनिया फोल, ये सब हो गए, इनके अंदर ये सारी चीज़ें फैलती हुई नज़र आती हैं। और बहुत कमी से होता है कि मैमल्स के अंदर भी ये प्रॉब्लम्स फैलती हुई नज़र आती हैं। इन्फ्लुएंजा वायरस के टाइप्स कितने होते हैं, तो इन्फ्लुएंजा वायरस आपको तीन टाइप्स के देखने को मिलेंगे, ए बी सी तीन कैटेगरी के अंदर होते हैं। टाइप ए को हम लोग बोलते हैं is known to infect animals, यहाँ पे एनिमल्स को इन्फेक्ट करता है, साथ ही साथ ये जूनोटिक है, मतलब कि ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट कर सकता है जो टाइप ए होता है, ठीक है। और जो avian influenza virus type A होता है, इसके अंदर आपको बहुत सारे वायरसेस देखने को मिलेंगे, जैसे कि एच फाइव एन वन हो गया, एच सेवन एन नाइन हो गया, ये दोनों ही वायरस काफ़ी ज़्यादा डेंजरस हैं जो सबसे आगे आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद एच नाइन एन टू हो गया, उसके बाद H one zero N three हो गया, ठीक है, जो कि अभी हम लोगों को देख रहे हैं। ये सब ए कैटेगरी के अंदर में आते हैं। जो बी और सी होते हैं ये ज़्यादा खतरनाक होते नहीं हैं, ठीक है, इनके छोटे आप कह सकते हो माइल्ड माइल्ड डिजीज़ होती हैं और ठीक हो जाता है इंसान उससे। क्लासिफिकेशन की बात करें तो इनको क्लासीफाई कैसे किया है, एच एन ये नाम कैसे दे दिया, हवा में दे दिया क्या? तो जो इन्फ्लुएंजा वायरस है इनको क्लासीफाई किया गया है सब टाइप्स के अंदर। सबसे पहली बात दो प्रोटीन्स हैं, दो प्रोटीन कौन कौन से हैं, एक है हेमाग्लूटिन, दूसरा है न्यूरामिनिडेज। तो आप कह सकते हो कि हेमाग्लूटिन जिसको एच ए बोला जाता है, न्यूरामिनिडेज जिसको एन ए बोला जाता है, तो उसी के बेसिस पर जो ये वायरस है जिसके अंदर सात, आप कह सकते हो जो ह्यूमन सात प्रोटीन होंगे और एन ए नौ प्रोटीन होंगे, तो उसकी वजह से यहाँ पे एच सेवन एन नाइन नाम रख देते हैं। तो इस बेसिस पर जो है आपको यह नाम रखता हुआ नजर आएगा, तो आपको ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है किस बेसिस पर यह नाम रखे जाते हैं, तो वो हेमोग्लूटिन और न्यूरामिनिडेज के ऊपर यहाँ पे नाम रखे जाते हैं। इम्पैक्ट क्या होता है, ऑब्वियस सी बात है, इम्पैक्ट पड़ेगा जो है हमारी पोल्ट्री इंडस्ट्री है उसके ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा, जो भी यहाँ पर ये फूड प्रोड्यूसिंग बर्ड्स हैं वो खत्म होती हुई नजर आएंगी। प्रिवेंशन क्या हो सकता है, साफ सफाई रखो, इससे बड़ा प्रिवेंशन कुछ नहीं हो सकता। इरेडिकेशन देखो, अगर यहाँ पे ख़त्म करना है इसको, ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको पता चल गया है कि किसी बर्ड के अंदर ये अगर देखने को मिल गया है तो उसको मार दिया जाए तो वो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है, या फिर सब बर्ड से दूर रखा जाए तो वो ज़्यादा बेटर होगा। इंडिया का स्टेटस बात करें तो इंडिया के अंदर आप देख पाओगे fresh cases of bird flu report करे गए थे आ, इंडिया के अंदर लगभग दिसंबर 2020 और जनवरी 2021 के बीच में, जो कि हमने डिस्कशन भी किया था। उससे पहले 2019 में ही इंडिया को डिक्लेयर कर दिया गया था एवियन इन्फ्लुएंजा फ्री, यानी कि यहाँ पर बर्ड फ्लू नहीं है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, I hope आपको ये क्लियर हो गई होंगी। नाउ बढ़ते हैं आगे, तो आता है एक और पेज जो कि हमारा थर्ड लास्ट पेज आता है इकॉनमी का, बिजनेस सेक्शन। तो यहाँ पे एक आर्टिकल देख पाओगे, बात करी गई है जो ग्लोबल मिनिमम टैक्स है। अभी मैंने पेज नंबर वन पे इसके बारे में डिस्कशन किया था। जी सेवन कंट्रीज़ जो हैं वो मान चुकी हैं कि अब यहाँ पर इसके ऊपर काम होगा, जो ग्लोबल मिनिमम है रेट है वो यहाँ पर फॉलो करने वाले हैं। उसी के साथ यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल ये है, देखो ये वाला आर्टिकल मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है पेज नंबर वन के ऊपर, उस वजह से मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। नाउ एक सेकेंड यार, हाँ यहाँ पर एक आर्टिकल ये दे रखा है जिसमें बात करी गई है बैंक एनपीए, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट जो है वो काफ़ी बढ़ता हुआ नज़र आया है। अब यहाँ पे बढ़ता हुआ नज़र आया है तो फिर एनपीए है क्या? तो एनपीए देखो यहाँ पे ये बोला जाता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ऐसे एसेट होते हैं, मान लो बैंक्स ने क्या करा, बैंक्स चलती कैसे हैं, लोन प्रोवाइड करवा के चलती हैं, तो बैंक्स ने क्या करा यहाँ पे लोन प्रोवाइड करवा दिया किसी को, एक इंडस्ट्रियल को, ठीक है, उसने जाकर इंडस्ट्री खोल ली, यहाँ पे पैसा ले गया वो, समझ लो सौ करोड़ रुपए ले गया बैंक से, उसने इंडस्ट्री खोल ली और क्या हुआ, वो इंडस्ट्री डूब गई, सौ करोड़ रुपए डूब गए। अब वो उसके पास पैसा नहीं है यहाँ पे आने देने के लिए, पहली बात तो उसको इंसॉल्वेंट या बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, दूसरी तरफ बैंक के पास वो पैसा नहीं आएगा। This situation is called NPA, non performing asset, मतलब वो पैसा मर गया। अब यहाँ पर इसकी वजह से हमारी इकॉनमी के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट जो है पड़ता रहता है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट है ये थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है, उसके बारे में बातचीत करी गई है क्योंकि बहुत सारा रिलीफ दिया हमने बोरोवर्स को, बहुत सारा आप कह सकते हो रिलैक्सेशन दिया, बहुत सारी छूट दी है लेंडर्स को, बोरोवर्स को इस कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के, इसी की वजह से जो है यहाँ पर ये इम्पैक्ट पड़ता हुआ नज़र आया है।
तो, तो आई होप गाइस पूरा न्यूज़पेपर क्लियर हो गया होगा। स्पोर्ट्स सेक्शन हम डिस्कस नहीं करेंगे, स्पोर्ट्स सेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है नहीं, तो हम लोग इसको छोड़ सकते हैं। ना उसी के साथ करते हैं वीडियो को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.